दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, Railway में जो है टेक्नीशियन की वैकेंसी निकाली गई है और इसमें दो प्रकार के अलग अलग पद हैं। जैसे कि हम बात करेंगे ग्रेड वन के बारे में और बात करेंगे ग्रेड थर्ड के बारे में। तो ये ग्रेड वन के लिए क्या Eligibility है, ग्रेड थर्ड के लिए क्या Eligibility है, ट्रेड वाइज क्या Eligibility है, इसके अलावा क्या हम सिर्फ दसवीं पास हैं तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्या हम सिर्फ बारहवीं पास हैं तो फॉर्म भर सकते हैं, हमने ग्रेजुएशन कर रखा हुआ है जो डिग्री होता है, डिग्री हम पास हैं तो फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। इसके अलावा डिप्लोमा वालों को भी यहाँ पे मौका है। जी हाँ दोस्तों, तो डिप्लोमा वाले भी फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। मतलब अच्छे से हम आपको बताएंगे Eligibility के बारे में, age limit के बारे में, मतलब कौन कौन इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो ये डाउट्स में पड़े हुए हैं कि सर Eligibility को लेकर बताइए कि क्वालिफिकेशन क्या है इस भर्ती का फॉर्म भरने के लिए। इसमें ना ग्रेजुएशन पास भी फॉर्म भर सकते हैं। अब ग्रेजुएशन में देखेंगे तो बीटेक भी आता है, इसके अलावा आता है आपका बीएससी आता है, इसके अलावा बीए आता है, आता है ना। तो इस तरह के भी कैंडिडेट्स फॉर्म को भरेंगे, लेकिन उसकी टर्म कंडीशन आप चीज़ों को समझिएगा तभी जान पाइएगा। आप एलिजिबल होते हुए भी कहीं फॉर्म ना भरे, ये भी आपकी मिस्टेक हो सकती है। तो पहले समझिए Eligibility क्या है, कौन लोग फॉर्म भर सकता है, age limit क्या है, कौन कौन जो है कैटेगरी के लोग फॉर्म भर सकते हैं। हम सब चीज़ यहाँ पे जो है आपको डिस्कस करके डिटेल में अच्छे से समझाने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए। मैंने फॉर्म फिलअप के रिगार्डिंग एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो हमने जो है नोटिफिकेशन को जो ना Eligibility वाला सेक्शन है उसको हमने यहाँ पे हाईलाइट करके रखा हुआ है ताकि मैं आपको आसानी से और ईजी भाषा में समझा सकूँ। आप सबको पता है ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है और यहाँ पे पहले हम इंपॉर्टेंट डेट को बात करें तो आठ अप्रैल से लेकर आपका जो है आवेदन मतलब लास्ट डेट है और नौ मार्च से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है। इसमें देखेंगे तो वैकेंसी नंबर एक, वैकेंसी नंबर दो, यहाँ ग्रेड वन सिग्नल की वैकेंसी है, लेवल फाइव की आपकी सैलरी होगी। इसमें आप देखेंगे अठारह सौ छत्तीस वर्ष एक सात दो हज़ार चौबीस को आपकी उम्र सीमा है और इसमें एक हज़ार बानवे पद आपके रहने वाले हैं। ग्रेड थर्ड की वैकेंसी लेवल टू की सैलरी है, अठारह से तैंतीस वर्ष की उम्र सीमा है, आठ हज़ार बावन यहाँ पे जो है टोटल वैकेंसी है, नौ हज़ार एक सौ चौवालीस पदों पे टोटल वैकेंसी दोनों को यहाँ पे निकाला गया है। तो सिग्नल ग्रेड वन के लिए कौन एलिजिबल है और ग्रेड थर्ड के लिए कौन एलिजिबल है, सीधे हम आपको ले चलते हैं Eligibility के ऊपर। थोड़ा सा मैं आपको जो है ना यहाँ पे बता देता हूँ, जो कैंडिडेट्स फाइनल Result का वेटिंग कर रहे हैं वो यहाँ पे सीधे जो लिख दिया है not eligible, यहाँ देख रहे हैं ना। तो जिनका भी Result आना बाकी है, भले वो आईटीआई हो या डिप्लोमा हो या डिग्री हो, उनका Result आना भी बाकी है, वेटिंग में है तो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। और यहाँ पे एज के लिए बोला गया अठारह सौ छत्तीस ईयर्स की एज सीमा रखी गई है, जो कि आपका यहाँ पे ग्रेड वन सिग्नल के लिए है और अठारह सौ तैंतीस ईयर्स रखी ग्रेड थर्ड के लिए है। अब इसमें भी age limit में छूट है, ठीक है ना। छूट में हम आपको दिखाएंगे कहाँ कितना छूट है। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिया हुआ देखिए, ये आपका नॉर्मल जो कोर्स है वो आपका ये है, लेकिन छूट करके तीन साल का छूट Railway ने दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे तीन साल अठारह छत्तीस और अठारह सौ तैंतीस कर दिया गया है। अब अठारह सौ छत्तीस में जो कैटेगरी से आते हैं, जैसे कि एस सी एस टी से, उनको पाँच साल का छूट मिल जाएगा, यानी अठारह में छत्तीस और जोड़, अठारह से छत्तीस, छत्तीस में पाँच साल और जोड़ेंगे तो इकतालीस हो जाएगा। यानी इस कैटेगरी के लिए अठारह से इकतालीस वर्ष की उम्र सीमा है तो फॉर्म भरेंगे। ओबीसी से आएंगे तो इनका उम्र हो जाएगा अठारह से उनतालीस वर्ष। तो देख रहे हैं ना, ऐसे उम्र सीमा भी यहाँ पे छूट मिल रही है। तो ये आपकी उम्र सीमा में छूट है, जो कि कैटेगरी वाइज जो छूट मिलता है वो अलग है। एक्स सर्विसमैन को, विकलांग को, बहुत सारे ऑप्शन है। तो आप एज समझ गए, इंपॉर्टेंट डेट समझ गए। अब हम समझते हैं क्वालिफिकेशन। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा सस्पेंस में डाला होगा कि क्या सिर्फ दसवीं पास, ग्रेजुएशन पास या बारहवीं पास हैं तो हम भर सकते हैं, नहीं भर सकते हैं, कोई टेक्निकल चाहिए कि नहीं चाहिए। तो एनेक्सर वन में बोला गया कि आप सीधे जाइए एनेक्सर वन को पढ़िए, जहां पे क्वालिफिकेशन के बारे में चर्चा किया गया है। तो सीधे में आ जाता है एनेक्सर वन पे। देखिए आपका समय मैं बर्बाद नहीं करूंगा, बिल्कुल आपका समय बहुत ही महत्वपूर्ण है, समझिए चीज़ों को। देखिए टेक्निकल ग्रेड वन सिग्नल की अगर बात करें, जो वैकेंसी नंबर एक है, उसमें बोला गया अगर आपने बैचलर ऑफ साइंस, यानी अगर आपने जो बीएससी कर रखा हुआ है, बीएससी, जी हाँ दोस्तों, फिजिक्स हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो या कंप्यूटर साइंस हो या आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो या इंस्ट्रूमेशन हो, इसमें से किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने बीएससी कर रखा हुआ है, जैसे कोई बंदा फिजिक्स से बीएससी कर रखा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा हुआ है, कंप्यूटर साइंस से कर रखा हुआ है, आईटी से बीएससी होता है वो कर रखा हुआ है, तो वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। यहाँ लिखा हुआ है और में लिखा हुआ है BSc in a combination of any sub stream of a basic stream of physics, electronics, computer science, IT, instrumentation. इसमें सब कॉम्बिनेशन में भी आपका सब्जेक्ट है ना, तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं बीएससी। समझ में आ गया? तो पहला यहाँ पे जो वैकेंसी है ग्रेड वन सिग्नल के लिए, इसमें से आप कोई भी स्ट्रीम से बीएससी कर रखे हैं तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। अथवा बोला गया अगर कोई बंदा जो डिप्लोमा कर रखा हुआ है, ये जो एबव के स्ट्रीम है, जैसे कि डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर साइंस या आईटी या इंस्ट्रूमेशन, तो वो भी फॉर्म को भर सकता है। जो थ्री इयर्स का डिप्लोमा होता है ना फ्रेंड्स, वो वाला डिप्लोमा में बात कर रहा हूँ, जो दसवीं बाद जस्ट जो है आप लोग पढ़ाई करते हैं थ्री इयर्स का डिप्लोमा। और इसमें से electronics, computer science, information technology, instrumentation, इसमें से कोई एक आपका जो है सब्जेक्ट है, कोई एक स्ट्रीम है तो आप फॉर्म भरेंगे। और में लिखा गया अगर आपने जो है डिग्री इन इंजीनियरिंग कर रखा हुआ है, ऊपर में से कोई भी मतलब स्ट्रीम से, जैसे मान लीजिए बीटेक यहाँ पे बात हो रही है, जी हाँ दोस्तों बीटेक, बीटेक जो चार साल वाला कोर्स होता है ना, डिग्री इन इंजीनियरिंग, आप सबको याद होगा बीटेक को ही डिग्री इंजीनियरिंग बोलते हैं। अब बीटेक में बोला गया है कि आप physics, electronics, computer science, information technology या इंस्ट्रूमेशन, इसमें से किसी भी विषय से, मतलब इसमें से किसी भी स्ट्रीम से, लिखा हुआ ना एबव बेसिक स्ट्रीम या combination of any of the above basic stream या उसका कॉम्बिनेशन हो, तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। मतलब कोई एक विषय से या कोई एक स्ट्रीम से आपने कर रखा हुआ है तो फॉर्म जो है आप ग्रेड वन सिग्नल के लिए एलिजिबल है, दैट्स ओके. समझ में आ गया। अब बात आती है ग्रेड थर्ड के लिए। देखिए ग्रेड थर्ड में क्या है ना कि ट्रेड वाइज वैकेंसी है। अब इसमें देखेंगे तो ग्रेड थर्ड में यह बोला गया है, जैसे हम ब्लैक स्मिथ के लिए आवेदन देना चाहते हैं, ये ब्लैक स्मिथ क्या है, एक तरह का ट्रेड हो गया। ये देखिए ब्रिज, वैगन, ड्राइवर, देख रहे हैं ना, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, देख रहे हैं ना, टीआरएस, यहाँ देखिए ईएमयू, यहाँ देखिए फीटर, देख रहे हैं ना, ये देख रहे हैं ना, अलग अलग ट्रेड वाइज वैकेंसी है। और सबके पहले क्या लिखा, technician grade third, technician grade third, ऐसे लगा हुआ है। तो एस एन टी को इसको छोड़ दीजिएगा, इसमें थोड़ा सा अलग क्वालिफिकेशन मैं अभी बताऊंगा। मैकेनिक, टर्नर, वेल्डर, देख रहे हैं ना, तो ऐसे इनका क्या है ना कि अलग अलग जो है ट्रेड लगा हुआ है। तो अब देखिए यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन होगा ट्रेड वाइज क्वालिफिकेशन होगा, मतलब क्या कि दसवीं के बाद अगर आपने आईटीआई कर रखा हुआ है, आईटीआई, अब आईटीआई बहुत सारे ट्रेड होते हैं, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, वेल्डर, बहुत सारे ट्रेड होते हैं ना। अब ध्यान देना यही कि आप जिस ट्रेड से फॉर्म भरना चाहते हैं, मतलब जिस ट्रेड से आप क्वालिफाई है उसी ट्रेड में फॉर्म भरेंगे। जैसे यहाँ लिखा हुआ देखिए, मैट्रिकुलेशन आप पास होने चाहिए प्लस आईटीआई होने चाहिए आपके पास, एनसीवीटी एससीवीटी से कोई भी रिकॉग्नाइज हो चल जाएगा, तो आप फॉर्म भरेंगे। अब देखिए इस ट्रेड ब्लैक स्मिथ से फॉर्म भरने के लिए आपके पास जो ट्रेड है वो क्या होनी चाहिए, heat turner, foundry man, pattern maker, moulder, देख रहे हैं ना, इसमें से कोई ट्रेड से अगर आपने कर रखा हुआ है आईटीआई तो आप ये दो वाली वैकेंसी जो ब्लैक स्मिथ है उसके लिए आवेदन है, एलिजिबल कर सकते हैं, एलिजिबल है फॉर्म भरने के लिए। अब देखिए ब्रिज वाला जो पद है, टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड ब्रिज वाला, इसमें आईटीआई का जो ट्रेड बोला गया वो बोला गया फीटर या फीटर स्ट्रक्चर या वेल्डर, इसमें से कोई भी आप जो है ट्रेड से आईटीआई कर रखे हैं तो फॉर्म भरेंगे। अभी देखिए ड्राइवर का यहाँ वैकेंसी है, क्रेन ड्राइवर है, तो इसमें देखिए आपने जो है आईटीआई कर रखा हुआ है मैकेनिक मोटर व्हीकल्स में, material handling equipments cum operator में, क्रेन ऑपरेटर में या ऑपरेटर लोकोमोटिव में या रेल क्रेन्स में, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। इसमें से कोई एक ट्रेड होना चाहिए। इसी तरह से इलेक्ट्रिकल में देखेंगे तो आईटीआई आपका जो होना चाहिए दसवीं तो होना चाहिए, इसके साथ साथ आईटीआई होना चाहिए। देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स में वायरमैन, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिक में, मैकेनिक पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में, या आ, मतलब वही हुआ, तो इसमें से कोई एक ट्रेड आप हैं तो आप technician grade third diesel electronics के लिए फॉर्म भर सकते हैं। अब डीजल मैकेनिक के लिए अब देखेंगे यहाँ पे आपका बोला गया है कि इसके लिए आपका जो ट्रेड होना चाहिए fitter, mechanic diesel, mechanic repair and maintenance वाला जो ट्रेड हो सकता है, इसकी वजह से मैकेनिक ऑटोमोबाइल्स में भी कर रखा हुआ है, मैकेनिक मोटर व्हीकल में, ट्रैक्टर मैकेनिक में, वेल्डर में, पेंटर में, तो आप जो है इस वाले ट्रेड के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आईटीआई वाले बेस पे हो गया, समझ रहे हैं ना। इसी तरह से आप इसमें देखेंगे, इसमें देखेंगे, इसमें देखेंगे, इसमें देखेंगे। अब बात आती है कि अगर कोई बारहवीं पास है तो फॉर्म भर सकता है कि नहीं भर सकता? जी हाँ, भर सकता है। उसके लिए यहाँ पे देखेंगे एक ट्रेड है S N T, S N T मतलब सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन। इसमें आपको मैट्रिक के साथ साथ आईटीआई कोई बंदा किया हुआ है इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में, इलेक्ट्रीशियन में, वायरमैन में, तो फॉर्म भर सकता है। इसमें दो क्वालिफिकेशन बोल दिया गया है, दसवीं के साथ साथ आईटीआई, क्या तो आईटीआई, तो आप फॉर्म भरेंगे, ठीक है ना। आईटीआई मैं थोड़ा सा यहाँ पे मिटा के सही से लिखता हूँ ताकि आपको समझ में आए। दसवीं के साथ साथ आईटीआई, तो आप जो है इसमें फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन ट्रेड क्या होना चाहिए आईटीआई में, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन, तीनों में से कोई एक ट्रेड से आप जो है आईटीआई कर रखें तो फॉर्म भर सकते हैं। दूसरा क्वालिफिकेशन है, ए क्वालिफिकेशन यहाँ हो गया, बी क्वालिफिकेशन बोला गया कि आप बारहवीं पास हैं फिजिक्स एंड मैथ से, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। और मैं यहाँ लिखा हुआ देख रहे हैं ना, तो ये यहाँ पे जो है अपडेट है, समझ रहे हैं ना। यानी बारहवीं कोई बंदा जो है पास है किससे, फिजिक्स एंड मैथ से, तो वो technician grade third S N T यानी सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन के लिए फॉर्म भर सकता है। तो इस ट्रेड में बारहवीं पास भी बंदा फॉर्म भरेगा जो फिजिक्स मैथ से पढ़ाई किया हुआ है, और बाकी आईटीआई वाले तो भर ही सकते हैं। अब देखिए इन सभी वैकेंसी में ना एक और शब्द जुड़ा हुआ है और में लगा के अप्रेंटिसशिप। जी हाँ दोस्तों, जिस ट्रेड से वैकेंसी निकाली गई उस ट्रेड से आप मैट्रिक के जस्ट बाद अप्रेंटिसशिप जो कोर्स होता है ना, किसी न किसी Railway में या किसी न किसी विभाग में अप्रेंटिसशिप निकलते रहती है, तो वो भी अगर आपने किया हुआ है ना अप्रेंटिसशिप, तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो ये हुआ एक्चुअल क्वालिफिकेशन की जानकारी। आशा करता हूं आपको जानकारी समझ में आया होगा। अब बहुत सारे लोग गलती कर रहे हैं फॉर्म भरते समय। देखिए आपको एक बार ना देखना होगा जिस जो है जोन में अप्लाई करना चाहते हैं उस जोन में आपके एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग कितना सीट है, और इसके बाद से आपके जो ये जो आपका कैटेगरी है कास्ट, वो जो है मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप ब्लैक स्मिथ के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं अहमदाबाद जोन से। अब अहमदाबाद में एससी में देखें जीरो सीट है, एसटी में जीरो सीट है, ईडब्ल्यूएस में जीरो सीट है, और आप यही डाल दिए जोन अहमदाबाद और ये वाला ट्रेड आप भर रहे हैं, तो फिर आपको क्या फायदा भरने से, तो आप ये जोन छोड़ दीजिए, दूसरा जोन देखिए कि आपके कैटेगरी में कौन सा पद है। अब जैसे मान लीजिए अजमेर है, अजमेर में सिग्नल में देखेंगे यहाँ पे, अब देखिए यहाँ दो वैकेंसी है सिग्नल में, अब दोनों दोनों अलग अलग जोन वाइज वैकेंसी है अजमेर में, तो इसमें संतावन पद है, इसमें बारह पद है। ये ट्वेल्थ पास जो बोला गया है पीसीएम वाला, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाला, तो ये इस वाले पद के लिए आवेदन दे सकते हैं, देख रहे हैं ना, यानी फिजिक्स और मैथ पीएम यहाँ समझ लीजिए आप। अब इसके बाद से देखेंगे एसएनटी में यहाँ पे आपको, सॉरी ये तो आपका डिप्लोमा वाला है, मैं गलत बता दिया यहाँ पे, ये वाला है ट्वेल्थ पीएम, समझ रहे हैं ना, ये थोड़ा सा कंफ्यूज मत होइएगा, मैं यहीं पे सुधार देता हूँ। देखिए इसको मैं हटा देता हूँ, ये तो सिग्नल वाला है जो बीएससी कर रखा हुआ है आईटी से या फिजिक्स से, तो फॉर्म भरेगा। लेकिन यहाँ पे देखेंगे ट्वेल्थ पीएम यानी फिजिक्स मैथ से कोई किया है तो इस पद के लिए आवेदन दे सकते हैं, इसमें बयालीस और इस तरह से छप्पन पद है। और आप अपने कैटेगरी को भी जरूर एक बार देखिएगा कि आपके कैटेगरी में है कि नहीं सीट, तभी आप फॉर्म भरिएगा उस जोन से। तो पहले आप फॉर्म भरने से पहले इस जोन को भी आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। मैंने देखिए यहाँ पे हाईलाइट कर रखा हुआ है, जिसमें बीएससी आईटी या फिजिक्स से कोई बंदा फॉर्म भरना चाहता है तो उसके लिए 79 पोस्ट हैं। इसके अलावा देखेंगे तो एसएनटी में यहाँ देखेंगे तो 32 और 46 पद है। ये कौन सा जोन है, तो भोपाल जोन है। इसी तरह से आप देखेंगे इस तरह से सिग्नल वन में बारह पद है, भुवनेश्वर में इसमें बारह पद है, बिलासपुर में देखेंगे तो इतना पद है आपका एसएनटी जो बारहवीं फिजिक्स और मैथ से कोई किया हुआ है। तो ऐसे आप देख लेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक और जोन यहाँ दिखाई दे रहा है, बिलासपुर में देखिए एसएनटी में एक सौ सैंतालीस पद है, तो अच्छा पद है यहाँ पे, देख रहे हैं ना। एसएनटी यानी फिजिक्स और मैथ के साथ बारहवीं पास है, बाकी आईटीआई वाला तो मैंने बताई, वो भी फॉर्म भर सकते हैं। तो इस तरह से आप देख लेंगे फ्रेंड्स कि कहाँ कितनी वैकेंसी है और अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई करेंगे। यहाँ देखिए पटना में आपको वैकेंसी है ही नहीं है, केवल सिग्नल के लिए एक पद है। अब बताइए एक पद क्यों क्यों अप्लाई करेंगे, वो भी ई डब्ल्यू के लिए रिजर्व कर दिया गया है। अब यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो है एस एन टी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, जो बारहवीं पास पे है, नहीं है वैकेंसी पटना जोन में। प्रयागराज में आप देखेंगे है। इसी तरह से देखेंगे तो रांची में आपका थोड़ा मोड़ा सीट है, यहाँ पे एस एन टी में देखेंगे तो इतने पद हैं, और यहाँ पे सिग्नल वन में देखेंगे तो इतने पद हैं। तो ये आपका जो है वैकेंसी का डिटेल जानकारी हुआ फ्रेंड्स, एलिजिबिलिटी हुआ। तो आप लोग फॉर्म भरने से पहले एक बार जोन वाइज वैकेंसी को जरूर चेक करें, ऐसी ब्लाइंडली जो है आवेदन ना कर दें, पता चले कि आपके जो उस मतलब कैटेगरी में जीरो सीट है जिसके लिए आप एलिजिबल हैं, तो ये गलती ना करें। फाइट करना है रियल तो आपको जो है किसी ना किसी जोन में सीट है वहीं आप फाइट कर पाएंगे। आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।